बाइबल को पढ़ने का आसान तरीका क्या है? इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका विषय था bible ko kaise pade या बाइबल को पढ़ने का आसान तरीका क्या है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन आज का जो हमारा विषय है वो है बाईबल को समझने का आसान तरीका क्या है। सबसे पहले जब हम बाइबल को पढ़ते हैं तो हमें ये जानना है कि हमारा बाइबल पढ़ने की जो मंशा है, इंटेंशन जो है, वो क्या है। बाइबल को पढ़ना और बाइबल को समझना दोनों अलग-अलग चीज़ है। यदि हम बाइबल को पढ़ रहे हैं और उसको समझ नहीं रहे हैं तो हमारा बाइबल पढ़ने का कोई भी महत्व नहीं है। हम एक दिन में बहुत सारे बाइबल के अध्याय पढ़ सकते हैं, लेकिन हमें कितना समझ आ रहा है वो हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए आप जब भी बाइबल को पढ़ते हैं तो आपकी इंटेंशन, आपकी मंशा ये होनी चाहिए कि आपको बाइबल को समझना है। अब दूसरा प्रश्न ये आता है कि जब हम बाइबल को पढ़ते हैं और जब हम उसको समझते हैं तो उसके लिए हम एक दिन में कितनी बाइबल पढ़ें? इसका उत्तर यह है कि जितना आपको समझ आता है आपको केवल उतनी ही बाइबल पढ़नी है। पूरे दिन में यदि आप एक छोटा सा पैराग्राफ बाइबल का पढ़ते हैं और उस पर मनन करते हैं तो वो उससे ज़्यादा अच्छा है कि आप बाइबल की पूरी पुस्तक को पढ़ लें और आपको कुछ समझना है। इसीलिए आप केवल उतना ही पढ़ें जितना आप समझ सकते हैं, चाहे वो छोटा सा पैराग्राफ है, चाहे वो एक अध्याय है या फिर दो अध्याय है, लेकिन आपको समझ आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम सिर्फ बाइबल को पढ़ रहे हैं लेकिन उसको समझ नहीं पा रहे हैं। उतना ही पढ़े जितना आपको समझ आता है। अब सवाल आता है कि बाइबल को समझे कैसे। बाइबल में जो कुछ भी लिखा है उसके पीछे एक कारण है, उसके पीछे संदर्भ है। जब भी हम बाइबल पढ़ते हैं तो हमें उसके कारण को और उसके संदर्भ को ढूंढने की आवश्यकता है, और वो हमें तभी मिल सकता है जब हम उस पर मनन करेंगे, जब हम उस पर मेडिटेशन करेंगे। जब आप कोई भी पैसेज बाइबल में से पढ़ते हैं या कोई भी अध्याय जब आप बाइबल में से पढ़ते हैं तो आपको उस पर मनन करने की ज़रूरत है। तीन महत्वपूर्ण बातें आपको उस खंड में से, उस पैसेज में से निकालने की ज़रूरत है। जो भी बात लिखी हुई है वो किसने कही, किस व्यक्ति से कही, क्यों कही और किन परिस्थितियों में कही। ये चार चीजें आपको जानना जरूरी है, तभी आप समझ सकते हैं कि जो घटना या जो भी आप बाइबल में से पढ़ रहे हैं वो वहां पर क्या बताने की कोशिश कर रहा है, तभी आप उस घटना को समझ सकते हैं। इसीलिए जब भी आप जितना भी बाइबल से पढ़ते हैं तो आपको उस पर मनन करने की जरूरत है। उसके बाद यदि कोई बात हमें बाइबल की नहीं समझ आ रही या कोई भी चीज जब हम बाइबल की पढ़ रहे हैं वो अगर हमें नहीं समझ आ रही तो फिर हम क्या करें? उसके लिए हमारे पास एक मेंटर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जो हमारे प्रश्नों के उत्तर दे सके। आपके पास एक मेंटर होना चाहिए जिसके पास बाइबल का बहुत अच्छा ज्ञान है, चाहे वो आपके चर्च के पास्टर हो सकते हैं या कोई बाइबल शिक्षक हो सकते हैं या फिर जिसको बाइबल की बहुत गहन नॉलेज है वो हो सकते हैं जो आपको आपके प्रश्नों के सही उत्तर दे सके। हम बाइबल में पाते हैं जब हम प्रेरितों के काम उसका आठ अध्याय और 26 पद से लेकर 40 पद तक पढ़ते हैं तो वहां पर हम पाते हैं कि एक व्यक्ति जो खोजा था वो यशायाह भविष्यवक्ता की पुस्तक को पढ़ रहा था और पवित्र आत्मा ने फिलिप्पुस से कहा कि तू उसके पास जा और उससे बातचीत कर। और हम वहां पर पाते हैं जब फिलिप्पुस उस खोजे के पास जाता है तो उससे पूछता है कि जो तू ये पढ़ रहा है क्या उसको समझता है? खोजा कहता है कि जब तक मुझे कोई समझाएगा नहीं तो मुझे समझ कैसे आएगा। और उसके बाद फिलिप्पुस जो है वो यशायाह भविष्यवक्ता की जो पुस्तक वो पढ़ रहा था, फिलिप्पुस उसको बहुत अच्छे तरीके से समझाता है। इसलिए बाइबल में बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जिनको समझना थोड़ा सा कठिन है, इसलिए हमारे पास ऐसा शिक्षक, मेंटर या जिनको बाइबल की नॉलेज है वो होने चाहिए जो हमारे प्रश्नों के सही उत्तर दे सकें और बाइबल से दे सकें। बाइबल का मनन करने के लिए एक और तरीका हमारे पास है कि जो भी खंड आप बाइबल में से पढ़ रहे हैं उसे केवल एक ही बार ना पढ़ के बल्कि उसे कई बार पढ़ें, और हो सके तो बाइबल की जो की वर्सेज हैं उनको आप मेमोराइज करें, याद करें, ताकि वो आपके जहन में बैठ जाएं और फिर उस पर आप अपने माइंड के अंदर उस पर मनन कर सकें। इससे आपको परमेश्वर के वचन की और भी ज़्यादा गहन नॉलेज होती चली जाएगी। जब आप बाइबल का अध्ययन करते हैं या जब आप बाइबल को पढ़ते हैं तो आपके पास दो चीज़ें होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एक है नोटपैड और पेन। जो कुछ भी आप बाइबल में पढ़ रहे हैं आप कुछ महत्वपूर्ण बातों को उस नोटपैड में लिख लीजिए। यदि आपके पास कोई प्रश्न है तो उस प्रश्न को भी आप लिख सकते हैं। यदि आपको कोई बात बाइबल की बहुत अच्छी लगी और आपके जीवन के लिए वो महत्वपूर्ण है तो आप उसको नोट कर सकते हैं ताकि आप बाद में भी उस पर मनन कर सकें। इससे आप और भी ज़्यादा परमेश्वर के वचन को जान पाएंगे। और यदि आपके पास कोई प्रश्न है तो आप उसको लिख सकते हैं ताकि आप अपने शिक्षक से या अपने पास्टर से या अपने मेंटर से उन प्रश्नों का उत्तर प्राप्त कर सकें। जब आप किसी भी जगह से बाइबल में पढ़ते हैं तो आपको ये चीज़ उस वचन में से जानने की ज़रूरत है कि ये जो लिखा हुआ है ये किस प्रकार से मेरे जीवन के लिए लाभकारी है, या इसके द्वारा मैं कैसे अपने जीवन को परिवर्तित कर सकता हूं, या किस प्रकार से ये जो बाइबल में लिखा हुआ है ये कैसे मेरे जीवन को बदल सकती है। बाइबल यदि हम पढ़ रहे हैं, यदि हम समझ रहे हैं, वो ठीक है, लेकिन अगर हम उस पर चल नहीं रहे हैं, उसको अपने जीवन में अमल नहीं कर रहे हैं, तो भी ये हमारे लिए सही नहीं है। क्योंकि परमेश्वर का जो वचन है वो इसीलिए हमें दिया गया है ताकि हम इसको अपने जीवन में फॉलो कर सकें, इसके अनुसार हम अपने जीवन को चला सकें, तभी हम एक अच्छे विश्वासी और परमेश्वर के विश्वास योग्य दास बन सकते हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी एक बात और कही थी कि परमेश्वर के वचन को बिना पवित्र आत्मा के समझा नहीं जा सकता है। इसीलिए हमें पवित्र आत्मा की सामर्थ अपने जीवन में मांगने की जरूरत है और बिना पवित्र आत्मा के हम परमेश्वर के वचन को नहीं समझ सकते हैं। इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बाइबल को पढ़ा है, लेकिन वो इसकी गहराई को नहीं समझ पाए क्योंकि उनके पास पवित्र आत्मा नहीं है। लेकिन जिनके पास पवित्र आत्मा है वो परमेश्वर के वचन को गहराई से समझ पाते हैं। इसीलिए आप प्रार्थना के साथ और पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा परमेश्वर के वचन को पढ़ें और बिल्कुल आसान तरीके से इसको समझने की कोशिश करें। अंत में मैं एक और चीज आपसे कहना चाहूंगा, जब भी आप परमेश्वर का वचन पढ़ते हैं तो आप ऐसे समय को नियुक्त करें जिसमें आपको कोई डिस्टर्ब ना कर सके। परमेश्वर का जो वचन है इस पर हम मनन करते हैं और यदि हम डिस्टर्बेंस में बाइबल पढ़ रहे हैं तो हमारा ध्यान इधर-उधर जाएगा। इसलिए एक ऐसे समय को नियुक्त कीजिए जिस समय में आपको कोई डिस्टर्ब ना करे या कोई भी इंटरफेरेंस आपकी उस स्टडीज में, उस जब आप बाइबल को पढ़ रहे हैं उसमें आए।
इन सारी चीज़ों को जब आप अपनी रीडिंग में, परमेश्वर के वचन पढ़ने में अप्लाई करेंगे तो सचमुच आप बाइबल को और भी ज़्यादा आसान तरीके से समझ सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आप इस वीडियो के द्वारा बहुत सारी चीज़ों को जान पाए होंगे और कैसे आपको अपनी बाइबल को पढ़ना है उसका तरीका भी आपको समझ आया होगा। परमेश्वर आपको इस वीडियो के द्वारा, इन बातों के द्वारा बहुतायत के साथ आशीष दे। Thank you.